तुम लोग तो अगबद आडिंग का सारा कॉंसट si चुके हो उसमें कोई दिककत नहीं है तुम लोग ने क्यों स्टाइटिंग में इनिट रौड का सारा सीख लिया 10 रौड का भी सीख लिया 100 का भी सीख लिया अगर घर में चाहो तो 1000 पे भी कर सकते हो 10 000 पर यह कर सकता उसके बाद भी शहापव तो कर सकता है यानि adding और subtraction का पूरा concept तुम यहां से लेंके यहां तक किसी भी तरीकें का अब्र किसी भी तरीकें का adding कर सकते हो ठीक है। यह तुम लोग पर depend करता है किसी भी तरीकां का खुद्थे ही इसके बाद लिख लो, जो तुम्हें मन है लिख लो, उसे आपकर से कोसिस करो, चलो टीकर विज्वल नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम लोग विज्वल टू डिजिट का तो कर ले रहे हैंगे, बहुत इसली कर ले रहे हैं, हम लोगों को तब एक्जाम भी लेना था, सेकंड ले सकते हैं, थर्ड लेवल की तरफ जा सकते हैं, सटेंड लेवल में हम लोगों को किसी भी तरीके से थ्री डिजिट का विज्वल करना है, जो मैं तुम लोगों को इस बर छोड लेंगे, कि पिचरो नहीं कर पाऊगे, दिर्ट सोखे, टू डिजिट का ही कर लेंगे, बट टाइम, मुबाय, टीवी, या सोने से तो चलेगा नहीं, कि टाइम तो बीट रहा है न, स्कूल ठीक है नहीं ओपन है, धर पर ही बैठ है, लेकिन टाइम तो जा रहा है, पानल एक्जाम्स तो होने ही है, तुम्हारे ये उम्र, ये इस साल का उम्र भी जा रहा है, तो क्यों वेस्ट करोगे, कोसिस करो, 3 डिजिट का वीजुवल कोसिस करो, 4 डिजिट, 5 डिजिट का एडिंग करो, खुद से नंबर बनाओ, खुद से नंबर बना के अबैकर से सौल करो, पैरेंट्स को बोलो, पैरेंट्स अगर कोई नंबर बोलते हैं, उसके साहरे तुम लोग आडिंग के थूँ और 3 डिजट का वीजवल के थूँ वीजवल एडिंग करने के लिए नम्बरीं को ऐसे मत पढ़ना 1,100,23 सिंपल बस समझो 1,1,2,3 ठीक है फोर से स्टाइट करने 1,1,2,3 आशा ही करो नेक्स आडिंग करने 2,0,5,2 ऐसे ही आड करेंगे ठीक है नम्बरीं को हम लोग थाउजेट और 100 में नहीं पढ़नेगे ठीक है तो तुम लोग घर पे करोगे प्रैक्टिस कुछ प्रैक्टिस मैं दूँगी वो तुम लोग करोगे अगर ये अच्छे से 4 डिजित तक आडिं सब्क्राक्शन हम लोग का इजली हो जाता है तो हम लोग बूसरे क्लास में मल्टिप्लिकेशन सिखेंगे ठीक है जब भी खूलेगा तब भी हम लोग सकंड लेवल का एक्जाम करेंगे लेकिन थर्ड लेबल की पढ़ाई हम लोग स्टार्ट कर देगे ठीक है फिर थैंक्य कर दो